जहां से आप किसी का नंबर डायल करते हैं ना, वही फोन डायलर। सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको फोन डायलर के अंदर का तीन बहुत ही कमाल का और फाड़ू सेटिंग बताने वाला हूं। और दोस्तों जो थर्ड नंबर वाला सेटिंग है ना, भाई साहब वो तो बिल्कुल जहर ही है। तो तीनों सेटिंग बहुत ही कमाल का होने वाला है और जो थर्ड नंबर वाला सेटिंग है उसे आप जरूर जान लीजिएगा, जरूर सीख लीजिएगा। ओके, तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं Technical expert Baba YouTube channel. तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं इन तीनों सेटिंग्स के बारे में, तो यहाँ पर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। और अभी तक अपने भाई को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो इंस्टा आईडी यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, जरूर फॉलो कर लीजिएगा। ओके, अब यहाँ पर क्या करते हैं, सिंपल अपने फोन डायलर ओपन कर लेते हैं। ओके, फोन डायलर जहाँ से नंबर वगैरह आप टाइप वगैरह करते हैं, ये फोन डायलर। ओके, अब सिंपल उसके बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद सेटिंग्स पे आना है। यहाँ पर आप देख रहे हैं सेटिंग्स, सेटिंग्स आपको ओपन कर लेना है। जस्ट दोस्तों यहाँ पर सेटिंग ओपन करने के बाद सबसे फर्स्ट सेटिंग के लिए आपको यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। ये आप देख रहे हैं caller ID and spam protection. Okay, ये पहले से ऑफ रहता है तो सिंपल आपको इसे ऑन कर देना है। दोस्तों इसे ऑन करने से क्या होगा कि आपके फ़ोन पर जितने भी फ्रॉड कॉल या फिर आ, मतलब स्पैम कॉल आएंगे, उन सभी कॉल से ये सेटिंग आपको प्रोटेक्ट करेगा, आपको फ़ोन जो है पूरा प्रोटेक्शन में रहेगा। तो इसे आप जरूर ही ऑन कर लीजिएगा। अब चलिए हम सेकेंड सेटिंग के बारे में जानते हैं। तो सेकेंड सेटिंग के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको आना है Answering and ending calls. यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर कर इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सबसे ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलता है Read caller names aloud, ये आप देख रहे हैं। सिंपल आपको इसे यहाँ से ऑन कर देना है। दोस्तों इसे ऑन करने से क्या फ़ायदा है, जैसे कि अगर आप अपने फ़ोन से ब्लूटूथ कनेक्ट कर कर रखे हैं, मान लीजिए कि ब्लूटूथ वाला हेडफोन लगा है या फिर वायर वाला हेडफोन लगा है, तो ऐसे में आपका फ़ोन जो है पॉकेट में रहता है और किसी का कॉल आता है तो आपको पता नहीं चल पाता है कि कॉल किसका है। तो उस दौरान क्या होगा कि आप अगर हेडफोन लगाए रहेंगे और फ़ोन आपके पॉकेट में रहेगा तो ये आपका जो फ़ोन है उस कॉल का नाम बता देगा कि किसका कॉल आ रहा है, उसका नाम पढ़कर आपको बता देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है विथ ब्लूटूथ और हेडसेट ओनली, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है। लेकिन अगर आप इसे हमेशा के लिए करना चाहते हैं कि हेडफोन नहीं भी लगाए रहे फिर भी ये जो है वो नाम पढ़कर बताए, तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको ऑलवेज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप ऑलवेज सेट कर सकते हैं। बाकी हम यहाँ पर अभी ब्लूटूथ ही रखने वाला हूँ क्योंकि मैं ब्लूटूथ ही सेट कर कर रखता हूँ। ओके, और यहाँ पर हो गया सेकेंड सेटिंग, आप इसे ऑन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ थर्ड सेटिंग के बारे में। तो थर्ड सेटिंग के लिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Call alerts and ringtones, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो सिंपल आपको क्या करना है, Call alerts and ringtones पर क्लिक करना है।
और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग्स मिल जाएंगे और यही भाई साहब बहुत ही जहर जहर इसमें सेटिंग है जो कि आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे फर्स्ट नंबर पर है Vibrate when answred, यानी कि अगर आप, आपके पास कॉल आएगा और आप कॉल जो है वो उठा लेते हैं ग्रीन वाले बटन से, तो आपका जो फ़ोन है हल्का सा Vibrate कर देगा और पता आपको चल जाएगा कि आपका जो कॉल है वो उठ चुका है। तो यहाँ से आप ऑन कर लीजिएगा। उसके बाद है यहाँ पर Vibrate when call ends, यानी कि जब कॉल कटेगा तब पर भी आपका जो है फ़ोन Vibrate करेगा। ओके, तो इसे आप ऑन कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर सबसे मेन सेटिंग है नोटिफाई ड्यूरिंग कॉल्स। यहाँ पर जस्ट नीचे लिखा हुआ Allow alarms and notification to sound during calls, तो इसे आप दोस्तों ऑन ही कर लीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही कमाल का सेटिंग है। जैसे कि होगा क्या कि अगर आप किसी से कॉल पर बात कर रहे होंगे तो उस दौरान किसी का भी मैसेज आएगा या फिर कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो कॉल पे ही आपको पता चल जाएगा कि मतलब कि आपके फ़ोन पर कोई भी नोटिफिकेशन आया है, फिर व्हाट्सएप पर मैसेज आया है। तो इससे आपका ही फ़ायदा है, मतलब कि अगर आप कॉल पर ज़्यादा देर तक बातें करते रहते हैं तो इसे आप ऑन कर कर रख सकते हैं ताकि आपको पता चलते रहे कि मतलब कि आपके फ़ोन पर नोटिफिकेशन आ रहा है। ओके, तो यही था तीन बहुत ही कमाल का सेटिंग जो कि मुझे उम्मीद है कि तीनों सेटिंग आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और आप, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहा होगा। तो दोस्तों इसमें से आपको एक भी सेटिंग पसंद आया सो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबा लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।